नमस्कार गक्षा 10 एक्सरसाइज 1.3 इसका प्रशन 3 है सिद्ध कीजिये कि निम्न संख्याई अपरिमय है इसमें पहला भाग है एक बटा रूट दो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपने इस प्रशनावली का प्रथम प्रशन किया था जिसमें कि आपने रूट पांच को एक परिमय संख्या सिद्ध किया था आए देखिए मानलो एक बटा रूट दो हम इससे उल्टा मानते हैं हमें अ परिमय सिद्ध करना हमें इससे पहले परिमय मानते हैं मान लो एक बटा रूट दो एक परिमए संख्या है यदि यह परिमए होगी तो यह ए बटा बी के रूप में होगी जहाँ पर बी जीरो होगा ए और बी पुर्नांक होंगे पुर्नांक यानि प्लस वाले माइनस वाले या जीरो नमबर कुछ भी हो सकते हैं दूसरा A और B सह अभाज्य होंगे इसमें जो सबसे इंपॉर्टन पॉइंट आवह यह हैं कि A और B सह अभाज्य होंगे यानि A और B में कोई भी सार्व गुननखन किसी एक पहाड़े में A और B दोनों नहीं आ सकते सह अभाजे का यह मतलब है यदि एक बटा रूट दो इसके ब् desafden है तो हमने क्या किया इन दोनों को delta कर दिया एक बटा रूट दो का ultra ले लिया रूट दो तो यहाँ भी A बटा B का ultra ले लिया B बटा यह अगले step मेरे यहाँ भाग हो रहा था उधर जाके हो गया गुना root 2A बराबर B बन गया दोनों का square कर दिया तो root 2 का square हो गया 2 A का square हो गया A square बराबर B का square हो गया B square यहां हमने इस equation का square किया है इससे हमें यह पता चलता है कि A को किसी number 2 से गुना करेंगे तो B आएगा B square आएगा इसका मतलब 2 जो है B square को विभाजित करता है है ना B square किसके बराबर है A square गुना 2 इसका मतलब 2 B square को विभाजित करता है और यदि 2 B square को विभाजित करता है तो 2 B को भी विभाजित करता है तो हम माल लेते हैं कि अगर B 2 के पहारे में आता है तो मान लेते हैं एक नंबर होगा के जिसको दो से गुना करने पर बी आएगा जहां के कोई पुर्णांख है अब यह जो बी का मान है बी बराबर दो के इसे हम equation 1 में रखेंगे इस equation में देखो यहां था 2A square यही लिखा 2A square बराबर बराबर बी की जगा लिखा यह जो हाया था 2K बी का square था तो 2K का square होगा 2A square बराबर 2 का square होगा 4 K का square होगा के square दो इदर A square के साद गुना और था उधर रहा कि होगा भाग 2 से 4 कड़ गया 2 तो हमारे पास आगया Antes square बराबर 2 के square इसका मतलब के square को 2 से गुना करने पर a square आएगा इसका मतलम 2 a square को भी भाजित करता है यदि 2 a square को भी भाजित करता है तो 2 a को भी भाजित करता है इसको देदे equation number 3 अब इस equation को और इस equation को ध्यान से देखिए यहां लिखा है यहां लिखा है 2 b को भी भाजित करता है और यहां लिखा है दो ए को भी भाजित करता है इसका मतलब दो बी को भी भी भाजित करता है और दो ए को भी भी भाजित करता है यही हमने लिखा दो ए और बी का सार्व गुननखंड है वो दोनों को भी भाजित करता है लेकिन हमने तो यहां लिखा था कि A और B पुर्णांख्या और सह अभाज्या है यानि कि A और B में कोई भी common factor नहीं हो सकता सार्व गुननखंड नहीं हो सकता लेकिन यहां तो हमने देखा कि 2 A और B का सार्व गुननखंड आ गया इसका मतलब हमारी जो कल्पना थी वो गल्थी हमारी कल्पना क्या थी कि मालो एक बटा रूट दो एक परिमय संख्या है यह कल्पना गल्थ है इसका मतलब सिध्धुआ कि एक बटा रूट दो एक अपरिमय संख्या है तो इस हिसाब से बच्चों हमने इसे सिध्ध किया है आई ये इसका दूसरा भाग देखते हैं दूसरा भाग है जैसा आपका प्रेशन दो था माल लो साथ रूट पाँच एक अपरिमेसं गया तो माल लेते हैं इसमें ऐसे वाले सवालों में तो हमने क्या करना है जहाँ पे root के साथ एक number भी दिया हो तो वहाँ हमने क्या करना है number को दूसरी तरफ ले जाना है देखो कैसे 7 root 5 ब्राबर A बटा B 7 इदर गुना हो रहा था तो उधर या के हो गया भाग A बटा 7 भी हो गया root 5 इदर ही बच गया अब क्लियरली यहां दिखाई देती है कि इस बराबर के निशान के left side जो संख्या है वो root वाली है यानि A परिमे right side जो संख्या है वो है A बटा 7 B जिसमें से A बटा B को हम पहले ही मान चुके है कि यह परिमे संख्या है 7 भी अपने आप में परिमे संख्या है इसका मतलब A बटा 7 B पूरा ही है परिमे संख्या होगा अब एक equation में left side A परिमे और right side परिमे हो ही नहीं सकती यही हमने लिखा equation एक में left hand side A परिमे है जबकि right hand side परिमे है यह संभाव नहीं है इसका मतलब हमारी जो कलपना थी वो गलत है हमारी कलपना थी मालो 7 root 5 एक परिमे संख्या है यह कलपना गलत है इसका मतलब सिद्धुआ की 7 root 5 एक A परिमे संख्या है बिल्कुल सेम थर्ड पार्ट है 6 plus root 2 को हमने A परिमे सिद्ध करना है पहले उल्टा माल लिया मालो 6 plus root 2 एक A परिमे संख्या है तो जब परिमय संक्या है इसको पहले परिमय मानना है तो 6 प्लस रूट दो परिमय है तो A बटा B रूप में होगा जहां B 0 होगा A और B पुरनांक होंगे और सह अभाज्य होंगे यानि इनका कोई भी common factor नहीं होगा अब 6 इदर रूट दो के साथ प्लस हो रहा था तो उधर जाके होगा माइनस फिर से वही चीज equation equal to के left side पर equation के left side पर रूट दो है root दो है जो की A परिमय संक्या है और equation के right side पर A बटा B परिमय ही है हमने पहले ही माना और 6 अपने आप में परिमय है इनको घटा के परिमय संक्या ही आएगे फिर वही समस्या हो गई कि equation 1 में left hand side A परिमय और right hand side परिमय हो गई जो की संभव नहीं है equation 1 में left hand side A परिमय है जबकि right hand side परिमय है यह संभव नहीं है इसका मतलब हमारी कल्पना गलत है हमारी कल्पना क्या थी? कि 6 प्लस रूट दो एक परिमय है तो यह कल्पना गलत है इसका मलत सिध्धुआ कि 6 प्लस रूट दो एक अपरिमय संख्या है ठीक है थैंक्यू बच्चो इससे आप ये भी देखते हैं कि ऐसा कोई भी रकम आपको आजए 7 रूट 5 यहां दिया है 6 रूट 3 आजए 2 रूट 5 आजए 7 रूट 11 आजए सभी को आप इसी प्रकार से हल कर सकते हैं और यदि 6 प्लस रूट 2 है इसकी जगा 3 प्लस रूट 5 आजए 5 प्लस रूट 3 आजए 2 प्लस रूट 7 आजए ऐसा कुछ भी आजए तो आप इसी तरीके से बिलकुल सेम स्टेप्स के साथ उसको हल कर सकते हैं